नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पर मेरा नाम है दिशान्त और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही शानदार एक और घर का नक्षा लेका आए हूँ इस नक्षे को हमने कम्प्लीटली रेंड परपस से बनाय हुआ है छोटे से प्लोट में हमने किस तरह से जो है किराय पर देने के लिए रूम्स निकाले हूए है आज मैं आपके लिए जो प्लान लेके आए हूँ एक बहुत ही शानदार प्लान ही रहने वाला है तो वीडियो को आप एंड तक देखेगा अगर आप भी कुछ ऐसे बनाने के सोच रहे हैं कंपलिट बात करेंगे डिजयन की और अगर हम प्लाट के साइज की बात करें तो यहां पर हमने जो डिजयन किया है यह 20 विट तीन इंच लगभग 44फिट तीन इंच का यह प्लाट है तो अगर आपके प्लाट का साइज 20 विडियो आपके लिएगा दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को आप अभी सस्क्राइब कर दीजेगा क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पर ऐसे ही डिजाइन देखने को मिलते रहेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों ये डिजाइन हमने हमारे एक बहुत ही अच्छे सस्क्राइबर के लिए बनाया हुआ है और उनको ग्राउंड फ्लोर पर तीन यूनिट चाहिए था और एक कार पार्किंग भी चाहिए था तो हमने यहां पर उनके अकॉर्डिंग जो ह आप देख सकते हैं दस फिट पाई 14 फिट पांच इंच का यहां पर आपका कार और बाइक विए पार्क हो जाएगा और यहां पर अगर आप चाहते हैं तो यहां पर अपना एक दुकान भी आप ऑप्शन में रख सकते हैं इस पार्किंग की जगा आपका दुकान देखिएगा यह हमने फ्रेंट सैड में जो है जीना दिया है आप देख सकते हैं अप लिखावाए यहां से हम अपने फर्स टोर पर या फिर सेकेंड पर जितना भी हम फ्लोर पर लाएंगे यही से जाएंगे ठीक है और इस जीने के निचे भी आपकी बैक स्विगरा यहां आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहां पर आपको लगबग आपको एक गेट जो यहां पर लगएगा यहां पर आपको हाइट मिल जाएगी लगबग 9 फिट के आस पास ठीक है आगे बढ़ते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, यह हमने दियावाए पैसेज, तीन फिट चेंज का पैसेज आने आने के लिए, टोटल आपको इसमें ग्राउंड फर पर तीन यूनिट देखने को मिल जाएगा, और पढ़ते के लिट के साथ आपको, यहां पर आप देख स आप देख सकते हैं, यहां पर सिंक लगावाए और यहां पर स्टोब लगावाए, और यह बातरूम आप यहां पर देख सकते हैं, तीन फिट, 6 एंच भाई, 7 फिट, 2 इंच का, और यह वेंटिलेशन के लिए हमने, यहां पर शाफ्ट वी दिया है, ताकि प्रॉपर तो टोल आपको ग्राउंड फ्रोर पर तीन यूनिट मिल जाता है, एक बैक में भी है, फर्स टोर पर हमने चार रीडु़ दिया वा है, आप देख सकते हैं, बैक में तो बेलकुल सेम है, जैसा ग्राउंड पर था और फ्रेंट सेड में जो हमने पारकिंग दिया था, उसके उपर हमने एक और यूनिट निकाल दिया है, और इसमें आप देख सकते हैं, यहां पर द को इसमें कुछ अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कॉमेंट करके अपने प्लॉट का साइज भी मुझे बताईएगा बहुत बहुत धन्यवाद